आज मैं अपने देश्वासियों के सामने बहुत भारी मन से एक अपील करने के लिए खड़ी हूँ मेरे साथ गीता खड़ी है ये ना बोल सकती है ना सुन सकती है ये वही लड़की है जो दस बारे वर्ष पहले सरहत पार पाकिस्तान पहुँच गई थी कैसे वहाँ पहुची ये अब तक एक रहस्य बना हुआ है बोल पाती तो बता देती हमें मालूब पड़ा करीब दो वर्ष पहले कि भारत की एक बेटी पाकिस्तान में है प्रचलित भाषा में वो गूंगी बहरी है लेकिन पाकिस्तान की एक संस्था इदी नाम की संस्था उसे पाल पोस रही है सबसे पहले तो मैं शुक्रिया आदा करना चाहूंगी इदी संस्था का जिनोंने बहुत प्यार से इसे बेटी की तरह पाला और सुरक्षित रखा एक बहुत प्रतिश्चित संस्था है इन दोर की 33 वर्ष पहले स्थापित हुई थी उन्होंने हमसे कहा कि आप चिंता ना करें माबाप नहीं मिले तो क्या आप इसे हमारी संस्था में भेज़ें दो वर्ष पहले हमने गीता को संस्था में भेज दिया मौह इसने सांकेतिक भाशा सीखी है सिलाई कढ़ाई सीख रही है, कंप्यूटर पर भी काम करती है लेकिन माबाप के ना मिलने की पीला लगातार बढ़ती जा रही है कभी-कभी बहुत विचलित हो जाती है, बहुत रोने लगती है और जब-जब मैं मिलती हूं तो शिकायत करती है किसी तरह से माडम आप मेरे माबाप को ढूंड दो आज उसी के लिए अपील करने के लिए आपके सामने खड़ी हुई हूं सबसे पहली मेरी अपील तो इसके माता-पिता के लिए है करपिया, सामने आईए और अपनी बेटी को अपनाईए मैं वादा करती हूँ इस बेटी को आपके लिए बोच नहीं बनने दूँगी इसकी सारी जम्मेदारी हम स्वेम वहन करेंगे शादी की, पढ़ाई की लेकिन आप आईए आपकी बेटी तड़प रही है आपसे मिलने के लिए गर्पे आईए, इसे गले लगाईए जो भी व्यक्ति हमें गीता के माबाप को मिलवा देगा हम उसे एक लाक रुपे का इनाम भी देंगे आपकी बेटिस्ट असे एक कि लिए ऑकी का बड Messiah हमेरे हूर अचितास झाल इनाम आपकी लुपे का दो बisकultग laugh झाल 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 झाल